ख़बर देखने से पहले इस चैनल को यहां क्लिक कर इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को दबा कर सभी ख़बरे सबसे पहले पाए वक्ता है से जलाल उद्दिन एक एर्वकेट भी है आज हम से पत्रकारीत और राजनिती पर बात करना चाहते हैं सर आपका इस बारत मामले में क्या कहना है कि ने आज का कारिकरम कि बहुत अच्छा रहा मैं शुक्त गुजार हूं जनाब सरोष्ति पार्टी साहब का और सिय्द सल्मान साहब का और आप सब का कि आप सबने बड़ी महब़त के साथ इस प्रोग्रेम को जो है और इसमें जो है बड़ी तफसीली बातचीत अप लोगों के साथ हुई सियासत का, सहाफत का, जनलिजम का और पॉलिटिक्स का बड़ा गहरा रिष्टा है, चुलिदामन का है और शुरू के वक्तों से अगर आप देखेंगे जनलिजम के हिस्टरी में भी तो वो लोग आम तोर पर जो सियासी जिन्दगी में पहले आए तो कहीं ने कहीं किसी नजरिये किसी ने किसी विचाररई और सिधान ने रखकरर के वो आये थे और फिर वो अपने उन्हीं विचारों को प्रपागेट करने के लिए उनों ने जो है صحافत का, पत्रकारिता का साथ दिया और साथ लिया रख करके वो आये थे और फिर वो अपने उन्हीं विचारों को प्रोमोट और उसको प्रोपागेट करने के लिए उन्हों ने जो है सहाफत का पत्रकारिता का साथ दिया और साथ लिया जैसे अगर आप देखें तो आजादी की लड़ाई में गाधी जी ने और यह से पंडित नहरू को अप ले ले लें बौनाजाद को ले लें इन सब लोगों ने जो है अपने अख़वाराद भी शुरू किये और उसके जरीए जो है वो कांग्रिस की जो उनकी पॉलिसी थी उसको सामने रखने कोशिश की या दूसरी तरफ की लोग भी थे जैसे फ एक चीज़ अलबता मैं कहना चाहूँगा जो बच्चे अब आ रहे हैं पत्रकारिता में वो जो है अपना रिष्टा थोड़ा सा जो है इल्म के साथ भी जोड़ें क्योंकि बहुत जरूरी है कि अगर वो इस मुल्क की तारीख है हिस्ट्री है या दूसरे जो पॉलिटिकल करने डिवलफमेंट्स को अज़ بعد ना लुट 9 कर तक आए जर्म करें अब अगर्वारे सनसान के पत्रकारिता के कोर्स कर रहें बच्चों से इसको इस पर बात करना चाहेंगे अपना सिंग आपका कुछ कहना अ कुछ गया कें किसी यह बहुत अच्छी वात और जैसे कि समया जलाल उद्दिन सर ने बताया कि हमें इमानदारी के साथ पत्रकारता करने चाहिए और किसी हमेशा समाज को देखकर ही करने चाहिए बिकॉस हम जो पत्रकार है वो समाज का एक आईना होता है और हम समाज को हमेशा सच दिखाने की कोशिस करेंगे और हम सभी जो जनलिजम कर रहे हैं, मेरी भी यह आशा है कि हम सभी एक आईना बन कर लोगों को मार्क दर्शित करते रहे हैं पत्रकार समाज का आयना भी या कर सकते हैंD पूंने वाला बात भी आपकी बात को मानी लेगा रिश्ट इवारी हम आप से बात पुछना चाहते हैं आप अब आज करके पर जो इलेट्रोनिक मीडिया उनके मालिकों से कुछ कहना चाहते हैं कि पॉलिटिक्स की दरफ किस तरफ से जुके रहना चाहिए कि पत्रकार को कैसे हो ना चाहिए कुछ मैं सबसे पहले कहना चाहता हूं कि मीडियाहॉस इतने भी हैं वो किसी राजनीतिक के परफेक्स में अपनी जुकाओं मतलब म् उप्रमि और कुछी कें दिमाग नहीं डाल सकते हैं लेकिन अगर क्याना में मीडिया हौस की जो examat में हमारे पत्रकार को पत्रकर होते हैं उनको इक आजादी देनी चाहिए कि मीडिया मेडिया के मालज को कि मतलब समाज में तुम nothing निस्पक्ष हो के मीडिया चाहे इलेक्ट्रोनिक मीडिया हो चाहे प्रिंट मीडिया हो तो सभी मीडिया में वह मतलब की अपना एकदम खुला विचार रख सकी तो आजारी किसे होने चाहिए पत्रकार या मालिक को कि अपने ख्रया मेरे इतलकी मांता होकि यह उस्कार आत्मानी सेश स्माए से जुड़ हुआ होता है तो इसलिए मतलब की वह diagnosis ज्यादा मतलब न में शाहिए अभिए अससरों स्थर पाडिए सर से इसी मुद्वे बात करना चाहिए ताउँ कोई चाहना है कि अब मीडिया जो है और राजीतिक्यों के तू-तुटू मेय को मेच रहा है टेलिवीजन चैनल पर जिस तरह के डिसक्रस्न होते हैं और जिस तरह से हंगामा किया जाता है वह तमासे को बेच करके द्रिपे समर्पैसे कमा और कलेक्स की पार्टी में सामिल हो जाते हैं, नीतियों की कोई बात नहीं रह गई, तो मीडिया को इसमें पैसे भी कम खर्च करने पड़े हैं, क्योंकि किसी भी चीज की छान भी नहीं करनी है, बस एक कमरे में बैट करके दो लोगों से बात कर लेनी है या फोन पर बात कर लेनी है और रिपोर्ट तैयार कर दी तो यह अब जो है बहुत सस्ता बना दिया जा रहा है इसको राजनित को और जनता की मानसिक्ता को बहुत सस्ता बना दिया जा रहा है उसमें गंभीर मसलों प सहने कि जो ताकत है कि वो ऑकम होती जा रही है मीडिया के मालिकों में हिज वाली फिर नोग तन्तर के लिए खतर्नाक है क density लोगों को मैंस्च जारा रहा है कि लोगतंतर का मतलब यह होता है जो राजनेता आ żray are जलता रहा है टो मारो था सब्सक्रे में जाये का पतौर्प acum साल करने के लिए मीडिया नहीं है लोगों का मनुरण्जन करने के लिए मेडिया है तो अब जो है राजनीती नचा रही है लोगों को और नचाने वाला गेम बंद होना चाहिए तैंक यू सर इस मामले में एक ही बात कहूंगा कि पत्रकार को राजनीत के प्रभाव में नहीं आना चाहिए निस्पक्स जो सही बात है उसे लिखना जरूरी है बिना ड चाहिए यहां पत्रकार के ऊद्रकार के अपनी या तो स्वभावि राजनीत में ज्यादा इंट्रेस्ट में रखते है राजनीतिक संरक्षण रहता है इसके बावजूद भी कहीं ने कहीं वो भी एक पत्रकार है और उसके मन में कुछ तो एक पंच लगता जरूर है कि मैं गलत कर रहा हूँ एक नेक दिन उस पर सुधार होता ही है इस मामने पे हम गंबीर बात करेंगे सलमान साइट से सर आपका कुछ कहना किस वीशेपर इसी वीशेफर राजनीती का पत्रकारीता राजनीती यारव पत्रकारीता एक इक दूसरे सोशल मीडिया में इतने सारे ग्रुप्स बने हुए हैं फेस्बुक पर ले लिजिए ट्विटर पर ले लिजिए आप वाटसेप पर ले लिजिए गंभीर से गंभीर बड़े पत्रकारों को भी किसी ने किसी आइडियोलोजी से जुड़ा हुआ पाया जा रहा है और वो अप अच्छे लोगों को अपनी राजनीतिक सोच को सकती के साथ रखते हैं जब हम देखते हैं तो जब उनके आर्टिकल्स हम आखबारों में पढ़ते हैं उनके संबंदित आखबारों में उन जिस चैनल से जुड़े हुए जब उस चैनल पर उनको देखते हैं और जब वो बा रहे इसलिए सच्चाई जो लिखते होंगे जो उनके मन में है वो सोशल मीडिया वाला सही है, अख़बार से लिए और चैनल्स के लिए जब बोलते हैं या लिखते हैं, तो कहीं न कहीं मालिकों का प्रभाव है और वो अपने उस तरह के प्रभाव से हैं, अच्छे अच्छे कि बातें रख रहे हैं जो पत्रकार की दृष्टी से अगर उनके नैतिक मुल्यों को देखा जाए तो कहीं न कहीं वह घलत लगता है फिर भी वह अपनी बातों को रख रहे हैं और ऐसे लोगों को सम्मान के दृष्टी से देखा जा रहा है तो यह कहीं न कहीं प्रश्ण पत साथ जूड़े जा सकते हैं पत्रकाहिता से राजनीती चलती है राजनीती से पत्रकाहिता चलती है